जै स्री रादे जै स्री राम जै श्री परशो राम आप समस्त देश वास्यों को मेरे तरफ से देर चारा बदाई अक्षय तरतियागे पावन पर उपर श्री परशो राम जैन्ते पर आप समस्त विप्रपर विप्रबंधों से समस्त साधू संत महत्माओं से मेरा यही निवेदन की एकाक्रता होकर समस्त हमारी राश्किय जिन्तन और भारतवर्श में समस्त ब्राम्बन का एकता होना निवार्य है अतर इस परशूराम जहन्ती में भागवत में कहा गया है श्री परशूराम जहन्ती में अर्थात श्री भगवान परशूराम जब जब धर्म पर अधर्म हुआ है तब तब भगवान जी का उनर जन्म हुआ है इसी तरह परशूराम जी का जन्म उच्छा होने का अर्धार जब जब इस प्रत्वी परत्याचार हुआ उच्छमय परशूराम जन्म होने के बाद 21 बार प्रत्वी को हीन करके असुरों का एवं सहस्तर अर्जुनों का इन सब का संगहार्ज किया और जब जब अधर्म हुआ तब तब पापियों का नास किया गया इस भारत वर्ष हमारे समस्त हिंदुस्थान समस्त देशवासियों से मैं निविदन करूँगा कि कभी भी धर्म पर खिलवाड ना करें भगवाबस्तर पर खिलवाड ना करें इवन साधुशंतों का अपमान ना करें जिस प्रकार इस द देशवासी एवं समस्त ब्राह्मान समस्त गैरागी समस्त नागा अखाडा समस्त हमारे हिंदू धर्म के समस्त जो ज्यां माटने वाले उन भी सही दोनों हात्माओं के आत्मा सामती है तो मैं आप सभी से नवेदन करता हूं कि कभी भी साधू संतों पर खिलवाड़ना करें और धर्म पर खिलवाड़ना करें जिसमें आपको सारी कष्ट का विद्दाव को जेलना पड़ें अरधार प्रकृति का जो भगवान पार ब्रम प्रमात्मा जो बनाया है इस पृत्वी में आप धर्म पर खेलना करते हुए, पूजा पाड धर्म कर्म पद्धती इन सब का अपमानना करते हुए, मेरा एक सांती संदेश आप समस्त से मैं चाहूंगा, मैं सभी हिंदू धर्मों से निवेदन करूंगा, कि कहीं भी हो जो प्रमात्मा जो निर्मान कर इस प्रकार कभी भी ऐसा किसी को छोट ना आए, किसी भी भगवादारी, किसी भी पूजा अर्चना पर कभी आप तिप्धनी ना करें, मैं सभी को इस संदेश देते हुए, आज अक्षय तृतिया पावनपर्व की उप्लक्ष पर समस्त ब्रामण परिवारों को मैं अपने तरफ से आप सभी समिवेदन करूँगा, कि समस्त एक हो, और सब समित्रता बढ़ाएं, और सब प्रेम पाड़ते हुए, समस्त जगत का लानार्थ को, शब को व्यान का उद्देश देते हुए, अपने जीवन को परतार्थ करें, एवं विश्व सांती है तू, सब के जगत परतान करें, जैसी राधी, जैसी राम, जैसी परसुराम